प्लकल पतवाजिले में नहीं थमरा चोरियों का सिंचला रत्या की एक दुकान में लाखों की चोरी होई दस लाख रूपे से अधिक का नुक्षान बताया जा रहा है चोरों ने सेल मारी कर दुकान से लाखों रूपे की किमत का कोपर कितार वे नगदी उड़ाई दो बार पहले भी इसी दुकान में चोरी हो चुकी है अलांकि पुलिस मौके पर पहुँच गई और पुलिस अभी तक कारवाई की जा रही है पुलिस पुरी मामले की जाज कर रही है पलपल फैटाबाद से राजेस भांबू की विसेस रिपोर्ट आपको बता दे कि फटावा जिले में चोरियों का सिलसला रुखने का नाम नहीं लेगा चोरों के होंसले इतने बुलंद हो चुके हैं कि पुलिस का खौप बिल्कुल नहीं रहा सेवा सुरक्षा और सहयोक का नारा बुलंद करने वाली पुलिस के होंसलों से जादा चोरों के होसले बुलंद होते हुए नजारा रहें रत्या में चोरों ने बीती राद भगज सिंग चोक पर स्थिक किसान इलेक्ट्रोनिक स्टोर पर धावा बोलते हुए वहां पर रखी हुई लाकों रुपए की किमत की कोपकी वाये और गले में रक थी रखी हुए नगदी चुरा ली दुकानदार ने बताया कि चोरों ने दुकान के बाहर वाकाईदा गाड़ी लगा किरके उसमें समाल लादा और इस काम को कम से कम उन्हें दो घंटे लिकास समय लगा हुआ मगर पुलिस को इसकी कानो कान खावर नहीं हुई उन्होंने बताया कि बीती रात को वहर रोजाने की तरह दुकान बंद करके गया था चोरी की घटना की जानकारी मिली जिसके बाद उसने पुलिस को सुचित किया मौखे पर पुलिस पहुँची और पुलिस ने मामले की जान सुरू करती है बता दे कि इसी दुकान में करिब एक साल पहले दो बार चोरीया हो चुकी है उनका भी आज तक कोई पता नहीं लगा इसे ने केवल पुलिस की कारवाई पर सवालिया निशान लगता है बल्कि आम लोग कितने सुरक्षित हैं ये भी सपस्ट नजर आ रहा है लगातार एक ही दुकान में चोरी होना साधारण बात नहीं है और वो भी पुलिस की नाक के न करेंगे चक्के बार गड़ी लाइस है ना गड़ी लगके दोपए टाही गंटे कट नकंष रहे ना कम लेके चके चके डदे चक्रेस लेगे नहीं पची आ रहनी होता है पहले भी सब्ने चोरी इस साल पहले ओपहले ही होई कोई गजदी ऊफेली परावद की विज़ी और कि तो तारा बगरा सारा श्मान चख हाई करहा है साथ किन्ने के ठीक लिए तो कि लम ड़े तो 14fashion के राज घंद स्वित sociology कुण हा निबीन संत है ठीक है पहले साल पहले गया di और विरल्डी थी के रातम तक हाई नहें खाना है तो की बुरामद के देता है कि अगयी Washington